नमस्कार दोस्तों, मैं आप लोगों सभी का स्वागत करता हूं एस एन दहिया चैनल पर। दोस्तों, बारिश का सीज़न है और बारिश के सीज़न के अंदर घोड़ा Ghodi के यानी कि पेट दर्द की शिकायत सुनने को मिलती है। ज़्यादातर यानी कि बारिश के सीज़न में ही होता है दोस्तों ऐसा। ऐसे में आप घोड़ा Ghodi से यानी कि आपका घोड़ा Ghodi सेफ रहे बारिश के सीज़न में, यानी कि कौन सा चारा खिलाएं, कौन सा उसको दाना दिए ताकि आपका घोड़ा Ghodi के पेट दर्द ना हो। दोस्तों, बारिश के सीज़न के अंदर हरा चारा भी खिलाते हैं अपन, और सूखा फूस होता है ये भी खिलाते हैं, लेकिन सूखा फूस तो यानी कि बेस्ट है। दोस्तों, बारिश होने से पहले यानी कि आप अपना घोड़ा Ghodi को जो रोज़ दाना खिला रहे हैं वही दाना बारिश होने के बाद में क्या आपको घोड़ा Ghodi को नुकसान पहुंचा सकता है? बारिश के सीज़न के अंदर किस किस के घोड़ा Ghodi के पेट दर्द हुआ है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये वीडियो देखिए, जो मैं बात कर रहा हूँ आज के वीडियो में कि जो दाना है घोड़ा Ghodi का वो ही पेट दर्द करता है। जी हाँ दोस्तों, घोड़ा Ghodi का बताया गया है कि जौ और चना ये विशेष यानी कि घोड़ा Ghodi के दोनों दाने हैं, चना और जौ। दोस्तों ये जौ हैं, ये घोड़ा Ghodi का यानी कि फेवरेट माना गया है, चना और जौ। लेकिन यही जौ बारिश होने के बाद में एक तरह से यानी कि आप कहें तो पॉइजन बन जाता है। काफ़ी भाइयों को सुनने में अटपटा लग रहा होगा कि ये दाना है विशेष तौर से यानी कि घोड़ा Ghodi के लिए ही है, और बारिश होने के बाद में ऐसा इसमें क्या हो जाता है कि यानी कि घोड़ा Ghodi के लिए पॉइजन बन जाता है। दोस्तों, बारिश होने के बाद में अगर आप अपना घोड़ा Ghodi को ये जौ खिला रहे हैं तो आपका घोड़ा Ghodi के पेट दर्द की शिकायत हंड्रेड परसेंट होएगी। दोस्तों, अगर बारिश होने के बाद में आप ये जौ खिला रहे हैं तो पक्का यानी कि पेट दर्द की शिकायत होएगी। और एक बार पेट दर्द होना लग गया तो दोस्तों हर दूसरे दिन और तीसरे दिन रोज़ यानी कि हर दूसरे तीसरे दिन यानी कि पेट दर्द की शिकायत बन जाएगी। तो आप अपना घोड़ा Ghodi को यानी कि बारिश होने के बाद में जौ बिल्कुल भी ना खिलाएं। अगर आपको दाना खिलाना है तो चना खिलाइए, अगर गेहूं खिला रहे हो तो उसमें मेथी मिलाइए और, और दोनों को एक तरह से यानी कि मिक्स कर लें और उसके बाद में पीस के दलिया करके और वो खिलाएं। दोस्तों, काफ़ी भाइयों को सुन के अटपटाई लग रहा होगा कि जो ऐसा का यानी कि जौ के अंदर ऐसा क्या हो जाता है। दोस्तों, एकदम से यानी कि आप घोड़ा Ghodi को बारिश होने के बाद में जौ खिलाएंगे तो पेट के अंदर जाके वो जम जाता है और एकदम से यानी कि शरीर के अंदर गांठ सी बन जाती है और उसी से यानी कि घोड़ा Ghodi के पेट दर्द होने लग जाता है। तो दोस्तों, जौ ना खिलाएं बिल्कुल भी बारिश होने के बाद में। अगर जो आपको खिलाना भी है तो आप उसको यानी कि उसको बिल्कुल चक्के में पीसें, दलिया करें, उसके बाद में ही आप खिलाएं। साबुत जौ खिला दिए तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट यानी कि पेट दर्द की शिकायत रहेगी, इससे आप बचें। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और आपका कोई सुझाव तो कमेंट।